मैंने आप लोगों को इसमें आगे लाइन्स बनाने को कहा और मैंने जो है वो 6 लाइन्स इसमें बनाई है और मैंने इसे एक पैंसिल बॉक्स जितना एक वैनिटी बॉक्स जितना साइज दिया है आप अपने इसापसे इसमें लाइन्स दे दें अगर आपको इससे जादर ला शो कि बोई भी से स्टिचे बंते हैं , जो मैस श्लिप स्टिच करते हैं , बोईस्टत कुछान भी प्स्टिच हुग जाता है , कि भी स्टिच मारक। लंगा। यौज़ लगा कि पटा चले क compensate कि लिए भी मेंगा कि उ मेंगाई एफ़ गी पारती और समयर की सीखो क्या है। जो है वो टी आर्ज हो चुके हैं अब मुझे यहांपर सिफ इसको DC करना है तो मैं जो है वो अपने इस स्टेच में जाकर और DC कर लूँगी ठीक है यह मेरा DC हो गया यहांपर मेरा फ्लावर जो पैंसल बॉक्स या जो भी एंडिंग करनी थी वो तो हो गई है ठीक है अब मु करते जाएंगे यह इस तरह से करता जाएंगे यह कर दो तो हो भी एंग Reda. था कर लो हो आएंगे यह जो जो दुप हो प्लावर स्टेग जो हो इस तरह से आपने चार्ड लाइने DC की बनानी है और आपने यहाँ पर भी अपना स्टिच मारकर पहले DC पर जॉप ने किया है उस पर अपना स्टिच मारकर लगा लें ताकि चार्ड लाइने जब आपकी DC की कम्प्लीट हो तो आपको पता चल जाए चार्ड लाइने DC की बनाकर वीडियो दुबारा प्ले करें यह मेरी DC की चार्ड लाइने कम्प्लीट हो चुकी है और अब मैं जो है वो अपना धागा कट कर दूँगी यहाँ से मैंने से कट करा और एक चेन लेकर मैंने से लॉक कर दिया ठीक है सॉरी स्लिप स्टिच तो रही गया हमारा आपने यहाँ पर जब आपका लास टाका आजाएगा तो उसके बाद आपने एक स्लिप स्टिच ले लेना है यह लास डी सी और आखरी वाली लाइन में स्लिप स्टिच नेक्स स्टिच में आपने इसको स्लिप स्टिच ले लेना है ताके आपका काम एक साथ कंटीनू रहे यह मैंने एक स्लिप स्टिच लिया फिर एक चेंड ली और इसको लॉग कर दिया यह हमारा क्लच तयार है आप इसको मैंने आपको बतायता है कि आप इससे बहुत सारी तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं तो यह रेडी हो चुका है इसमें हम यह लाइनिंग लगाएंगे और मैं लाइनिंग कैसे लगाते हैं यह भी आपको लगाना सिखाती हूँ इसके लिए आपने सबसे पहले इसको इस तहां से आपने रखा और आपने पर्स इसके ओपर रखना है आपने पर्स इस तरह से रखना है कि एक इंच यहां से एक इंच आपका जो है वह यहां से एक इंच इस तरफ से एक इंच इस तरफ से और एक इंच इस तरफ से चारो साइट से एक इंच आपने जादा रखना है व्योंकि हम पिर इस तरह से मोड़ेंगे तो आपने इसे एक इंच जादा छोड़ना है और आपने फिर इसे अपने पर्स के साइज से कट करना है ठीक से कट कर लोगे कर अगरी कर दोटों कर दो चाहता है अटक्षिर हैं लग्वोड करता झाल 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 यह कटो गया इसके बाद सुई और धागा आपने लेना है अब आपने यहां से इसे थोड़ा सा मोड़ना है इस दागा से आपने से थोड़ा सा मोड़ना है आपने से थोड़ा सा मोड़ना है आपने से थोड़ा सा मोड़ना है और जैसे हमने सोड़ा की अस्तीन में जो है वो पॉकिट में अस्तीन में चुटी चुटी टांके लिये थे वैसे ही हम यहां पर भी ले लेंगे भी खर भी टांके लिए ये मैंने जो है वो पहले सिंगल सिंगल तरफ से मोड लिया इस तरह से और मैंने इस पर टांके लगा लिये इसके बाद अब मैंने इसे जो है वो इस तरह से अपने पर्स की शेप में मोड़ा है और अब मैं इसे यहां पर साइडों पर जो है वो सुई धागा लेकर और अब मैं साइडों पर जो है वो उसके तुर्पाई या कच्छे डाके करूंगे झाग जैघ करी रेवाद करूंगे छो है वो सकता है करके कुछ बल्र चुर्पाई method • हुप सोती भी से बला के बलसी होो है वो वो है नह ю सकता है तर यह ऐुर्पाई चाहो है है रेशास के का है रेवादा Southeast वरहा है था रहाँ weit बला की इस तरह से फिर में नॉट लगाकर दूसरी साइड भी इसी तरह से टांके लोगे यह अस्तर सिल गया तो चारो तरफ से मैंने इसकी सिलाई लगा लिए अब हम सबसे पहले इसको सीधा करेंगे इस तरह से आप इसे सीधा करेंगे यहां कॉनर पर आप जो है वो फिंगर्से से सई करेंगे इस तरह से इसके बाद आप इसे पर्स के अंदर डालेंगे पर्स के अंदर डालने के बाद आप सबसे पहले जैसे हमने स्तीन में किया था सोईटर की जो हमने स्तीन बनाई थी उसमें हमने ये काम किया था हम इसमें भी यही करेंगे सबसे पहले हम जो है वो इस कॉर्णर को इस कॉर्णर के साथ अटेच कर लेंगे यहां वाले पर हम इसको अटेच करेंगे ठीके इस वाले पॉइंट पर अटेच करने के बाद सुई धागे से इसको टांक लेंगे इसके बाद हम इस कॉर्णनर पर आएंगे और यहां से जो है वो हम इधर से इसको मिलाएंगे ठीके इसको मिलाएंगे यहां से इसको मिलाएंगे और उसके बाद पिर हम इसको यहां से बराबर बराबर लेते जाएंगे और टांके लगाएंगे यहां से इस तरह से कि जब आप इसके उपर जिप लगाएंगे तो अगर आपका थोड़ा साभी कपड़ा बाहर होगा तो जिप खोल बंद करने में ये कपड़ा आपका फसेगा और जिप तूटेगी कपड़ा खराब होगा क्लच खराब होगा दस प्रॉबलम्स खड़े होगा इसलिए आपका क जो है वो अस्तर भी लगाया है लाइनिंग भी लगाई है और आप इस कलच को जो है वो और बहुत सारे परपस में इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें श